समुद्र अपने आप में ही रहस्य का भंडार है समुद्र की गहराई में ऐसे कही सारे जीव है जिने आसानी से देख पाना लगभग नामुम्किन है ऐसे ही सी क्रिचर्स को जब तक आप अपनी आखों से नहीं देख लेते तब तक आपको यकीन नहीं होगा कि ऐसे जीव भी हमारे दुनिया में रहते हैं दोस्तों आज हम बताने वाले हैं ऐसे ही दस स्री मॉंस्टर्स के बारे में तो वीडियो को शुरू से लेके लास तक जरूर देखिएगा क्यूंकि आपको इस वीडियो में काफी कुछ जानने को मिल सकता है तो चलिए शुरू करते हैं करीब सो सालों के खोच के बाद हमारे साइंटिस्टों ने ऐसे अजीब और गरीब स्री मॉंस्टर्स को ढून निकाला है समुद्र की गहराईयों से दस नंबर पे है औरेंज फ्रोग फेश ये मचली कही सारे रंगों में और साइजों में पाई जाती है ये जीब आपने आकार के सामान अन्य जीवों को खा सकती है इन में से कुछ जीब ऐसे भी है जिने पहली बार देखने में आपको समुद्र पत्थर जैसा लग सकता है लेकिन असल में ये सारे जीवित प्रानी है नो नमबर पे है लॉंग हॉर्ण काउफिश ये प्रानी प्रशान्त महासगर में पाया जाता है ये प्रानी 20 इंच तक बड़ा हो सकता है कुछ लोग इसे अपने एकुरियम में भी रखना पसंद करते है वही दूसरी तरफ कुछ लोगों का मानना है अगर आप काउफिश को खाते हैं तो आने वाली हजार साल आपका गुड लक चलेगा अगर आप जिन्दा रहे तो नमबर एट पे है बबल्स आई गोल्डन फिश ये मचली कोल्ड फिश की प्रजातियों में सबसे खुबसूरत मानी जाती है ये मचली हर तीन महीने बाद अपना रंग बदल दीती है नमबर साथ पे हैं बैलून फिश ये मचली देखने में कुछ हद तक आपको एंगरी वर्ड गेम के बड़े बर्ड की तरह लग सकता है ये मचली शिकारियों से बचने के लिए अपने अंदर काफी पानी जमा कर लेता है जिससे उसकी आकार दो से तीन गुना बढ़ जाता है इस मचली की जहर सापसे भी ज्यादा खतननाक होता है इस मचली की काटने की वज़े से हर साल तीस लोगों की मौत होती है छे नमबर पर है मेक्सिकन सलमेंडर ये प्रानी अपनी healing abilities के लिए जानी जाती है ये प्रानी पानी और जमीन दोनों जगाओं में जी सकता है इंसानों की तरह इस जीव में भी brain cells होती है पाच नमबर पर है leafy sea dragon leafy sea dragon नाम का ये जीव साउथ ऑस्टेरिया का सेंबल है ये जीव दिखने में कुछ हद तक पौरानी कथाओं में बरनी ड्रागन की तरह लग सकता है आपको चौथे नमबर पर है lionfish ये मचली समुद्र के सबसे गहराई में रहती है लगभग 305 मीटर गहराई में lionfish अपने खाने की शमता से 30 गुना ज्यादा खाना अपने पेट में जमाग कर सकती है तीसरे नमबर पर है angularfish इस मचली की करीब 200 किसम की प्रजातिया होती है पूर्य दुनिया में इन में से कुछ प्रजातियों को खाया भी जाता है दूसरे नमबर पर है blanket octopus इस मचली को देखने में कुछ हद तक लग सकता है कि octopus अपने उपर blanket और के रखा है ये प्रजाति दुनिया में सबसे कम पाया जाता है इसलिए इस प्रजाति को बायोलोजिस्ट पुरे दुनिया में ढून रहे हैं ये मचली दूसरे मचलियों के मुकाबले ज्यादा शातिर होती है इसलिए आज तक ये किसी की हाथ नहीं लगी हमारे पहले नमबर पर है flying fish ये मचली करिब 100 फीट तक एक बार में ऊड़ सकती है flying fish भारत महासागर और प्रशान्थ महासागर में पाया जाता है बार्बरोस का national fish इस flying fish को माना जाता है ये मचली 6 मिटर तक उचा जम्प कर सकता है दोस्तों अगर आपको ये वीडियो informative लगे तो मेरे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और मेरे वीडियो को लाइक करना ना भूले वीडियो देखने के लिए आप सबका बहुत बहुत धन्यवाद